हरदीप जी, बहुत स्वागत है आपका आज तक पर। मेरा पहला प्रश्न आपसे यही कि टैक्स रिजीम में हेरा फेरी का आरोप अधीर रंजन जी लगा रहे हैं, टैक्स कट के जरिए आपने एक बहुत बड़ा टैक्स बोनांजा दिया है, एक तरह से मिडिल क्लास को राहत दी है। क्या ये चुनावी बजट अब कहलाएगा, क्योंकि छियासठ परसेंट आपने पीएम आवास योजना में भी बढ़ाया है, आप मुफ्त राशन योजना को भी आगे ले जा रहे हैं, या फिर फिस्कल प्रूडेंस का भी ख्याल रखा गया है? बड़ी बातें आपकी नजर में इन दोनों एंगल से क्या है हरदीप जी?
अंजना जी, सबसे पहले तो मैं आपका ध्यान लाना चाहूंगा जो आंकड़े हैं और आंकड़े क्या स्टोरी बताते हैं। नौ साल पहले मोदी जी ने जब दायित्व संभाला, उससे पहले हमारी पर कैपिटा इनकम देश में एक लाख रुपए थी। आज वो पर कैपिटा इनकम उस दुगनी होके one lakh ninety seven thousand है। नौ साल पहले we were the tenth largest economy in the world, आज हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। और ये हमारे आंकड़े नहीं है, अर्नेस्ट एंड यंग की एक स्टडी है जो कहती है कि 2040 तक द इंडियन इकोनॉमी 26 या 27 ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी। तो हम पांचवें स्थान से तीसरी स्थान और उसके बाद probably we might even become the second largest economy. उसको एक तरफ छोड़िए, आज का बजट जो है, please look at this in connection with कल माननीय महामहिम राष्ट्रपति जी की स्पीच, कल का इकोनॉमिक सर्वे और ये बजट क्या कहता है। देखिए, दो मॉडल्स होते हैं। एक मॉडल वो है जो इंडस्ट्रियलाइज्ड इकोनॉमीज ने महामारी के दौरान अडॉप्ट किया। उसमें क्या था, बड़े मैसिव स्टिमुलस पैकेजेस दिए। एक जो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है दुनिया में, उन्होंने 20 ट्रिलियन डॉलर की स्टिमुलस पैकेज दिया। उससे क्या हुआ, the larger amount of money was chasing the same goods and services और वहां इन्फ्लेशन बढ़ गई। हमने हमारे यहां भी स्टिमुलस पैकेज था, बट वो बहुत सेंसिबल और मैच्योर तरीके से इंप्लीमेंट हुआ। आज स्थिति यह है कि हम दो साल की कठिनाइयों के बाद we are back to pre Covid levels of development, we are back to pre Covid levels of economic activity. और आपका जो कैपिटल एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर को क्यों मैं इतना महत्व दे रहा हूं, क्योंकि कैपिटल एक्सपेंडिचर से इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा। अगर 33% कैपिटल एक्सपेंडिचर में इंक्रीज होगा तो आप देखिए केंद्रीय सरकार का कैपिटल एक्सपेंडिचर और राज्य सरकारों को भी एक करोड़ तीस लाख ज्यादा मिलेगा। उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, सीमेंट यूज होगी, स्टील यूज होगा और इसमें इकोनॉमिक एक्टिविटी को बूस्ट मिलेगा। ये तो ओवरऑल कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब बाकी सेक्टर्स में भी आ जाएं तो ये डेवलपमेंट और ग्रोथ ओरिएंटेड बजट है, which is forming the basis for our transition to become a developed economy.